हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं HDFC Securities में अगर आपका डीमेट अकाउंट है तो आप उसे कैसे क्लोज कर सकते हैं। अगर आप HDFC Securities Demat account में आप ट्रेडिंग नहीं करते हैं, इन्वेस्टिंग भी नहीं करते हैं, तो आपको अकाउंट क्लोज कर देना चाहिए। तो इस वीडियो में आपको काफ़ी सिंपल प्रोसेस बताने वाला हूँ कि HDFC Securities Demat account को क्लोज कैसे करें ऑनलाइन। तो चलिए बिना देरी करें सीख लेते हैं। I hope आपको वीडियो जरूर पसंद आएगी। HDFC Securities के डीमेट अकाउंट को आपको डिलीट करने से पहले आपको ये देख लेना है कि आपके डीमेट अकाउंट में कोई शेयर तो होल्डिंग में नहीं है और आपका ट्रेडिंग बैलेंस भी जीरो होना चाहिए। अकाउंट डिलीट करने से पहले ये सब आपको देख लेना है। अगर कोई शेयर है आपके डीमेट अकाउंट में तो आपको उसे पहले सेल करना पड़ेगा। तो आपको शेयर को सेल करने के बाद ट्रेडिंग अकाउंट में से बैलेंस को विड्रॉ कर लेना है। तो चलिए बिना देरी करे सीख लेते हैं कि अकाउंट कैसे क्लोज करते हैं। अकाउंट क्लोज करने के लिए आपको कोई भी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है जिसमें आप इंटरनेट चलाते हैं और गूगल पर आपको सर्च करना है HDFC Securities. इसके बाद में आपको HDFC Securities के वेबसाइट को विजिट करना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं HDFC Securities के यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट आ चुकी है। तो चलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो जैसे ही वेबसाइट ओपन होगी तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन दिखेगा, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ से फॉर्म्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर आपके सामने ऑनलाइन फॉर्म यहाँ पर आ चुकी है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा ट्रेडिंग अकाउंट ई क्लोजर। तो ट्रेडिंग अकाउंट यानी कि डीमेट अकाउंट को क्लोज करने के लिए आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। कंप्लीट प्रोसेस ऑनलाइन है, आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। अब इसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर अकाउंट क्लोज करने के लिए आपको यहाँ पर लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करने के लिए सबसे पहले आपको लॉगिन आईडी डालनी है, पासवर्ड यहाँ पर डालना है और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डालनी है और इसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो मैंने यहाँ पर सभी डिटेल्स एंटर कर दी है। तो चलिए मैं कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूँ। अब इसके बाद यहाँ पर आपको ई साइन करना होगा। ई साइन करने के लिए आपको यहाँ पर ई साइन नाउ पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर आपको प्रोसीड टू ई साइन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर कंप्लीट फॉर्म आ चुका है, बस हमें साइन करना है। तो इसके लिए आपको यहाँ पर साइन नाउ पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और इसके बाद यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर टाइप करना है और इसके बाद आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद जो भी आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। तो मैंने यहाँ पर ओटीपी को एंटर कर दिया है। अब इसके बाद वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा ई साइन सक्सेसफुली हो चुका है। आप यहाँ पर साइन फॉर्म को डाउनलोड भी कर सकते हैं। अब इसके बाद आपको कुछ दिन तक वेट करना है, आपके पास ईमेल आ जाएगा कि आपका अकाउंट क्लोज कर दिया गया है। मिनिमम एक हफ्ते तक का टाइम लग सकता है। कंफर्मेशन के लिए आपके पास ईमेल भी आ जाएगा। तो इस तरीके से आप अपना HDFC Securities का डीमेट अकाउंट क्लोज कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह की वीडियोस लाता रहता हूँ। तो इस वीडियो बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.